रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिथम एक ऐसा एल्गोरिथम है जो बेसिकली आपको मोर एक्यूरेट missing values की प्रेडिक्शन देता है। क्यों? क्योंकि ये डिसीजन ट्रीज के साथ मिलकर बना होता है, ठीक है, और इनहेरेंटली ये missing values को अपने साथ भी लेके जा सकता है। सो मैं अगर इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखूं तो ये इनहेरेंटली, यानी कि अगर आप इसको वैल्यूज देना तो ऑटोमेटिकली ये missing values को इंप्यूट करके आगे लेके चलेगा। तो अगर तो आपके डेटा में missing values है, random forest will be happy to work on that data. लेकिन हम इसको वैल्यूज को प्रिडिक्ट करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। अब टेक्निक समझिएगा कैसे यूज करना है। सबसे पहला काम क्या है, मैं यहाँ पे सिर्फ डिसीजन ट्रीज को नहीं लगा रहा, सिर्फ रैंडम फॉरेस्ट को लगा रहा हूँ। आप किसी भी एल्गोरिथम को लगा सकते हैं। हमने डेटा लोड किया, data is equal to S N S dot load data set Titanic आ गया। फिर हमने नंबर ऑफ missing values देखी डेटा के अंदर, तो मेरे पास 68, 177, 2 एंड 2 है। ये हमारे पास 2, 3, 4, 4 कॉलम ऐसे हैं जिनमें missing values. अब अगली स्ट्रेटेजी देखिएगा, मैंने पांडास को लाया, नमपाई को लाया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को लाया, लीनियर रिग्रेशन को मैं यहां से निकाल देता हूं। मैंने रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर लिया और डिफरेंट किस्म के इसके मैट्रिक्स लिए, ठीक है। और यहाँ पे सिंपल इंप्यूटर भी मैंने लॉग, अ, यहाँ पे लेके आया। अपना डेटा लोड किया दोबारा से। जाहिर बात है आप इस डेटा पे भी काम कर सकते हैं, but this was just to show कि आपके पास missing values हैं। मेरी आदत है कि मैं डीएफ लिख के लेके चलता हूं, तो यहाँ पे आपको स्टेप वाइज पता चलेगा। हमने missing values को यहाँ पे लिया, missing values को ईच कॉलम के अंदर हमने दोबारा से चेक कर लिया। अगर आप दोबारा से ना करना चाहें तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, that would be easier for you, तो आप इसको भी रन कर के देख सकते हैं, राइट। missing values आ गई। हम क्या करेंगे, डेक के कॉलम को रिमूव कर देंगे क्योंकि बहुत ज्यादा missing values हैं। इसको अगर हम इंप्यूट भी करते हैं तो एररनेस ज्यादा होगी, तो मैंने उसको निकाल ही दिया, राइट। यहां से missing values ओके करवा दी हमने। फिर हमने missing values in each column जो है उनको दोबारा से जब चेक किया तो हमारे पास डेक निकल गया। अब हमारे पास एज ऐसा कॉलम है जिसकी मैक्सिमम वैल्यू है, फिर एम्बार्क्ड एंड एम्बार्क्ड डाउन। मैंने क्या किया, अपना डेटा देखा और डेटा की बेस पे अब मैं क्या करूंगा, डेटा को दो हिस्सों में डिवाइड कर दूंगा, लेकिन उससे भी पहले डेटा को हम इनकोड करेंगे, राइट। हम यहां पे क्या करते हैं, लेबल इनकोडर को यूज किया और डेटा को इनकोड किया। उन कॉलम्स को मैंने बताया जो इनकोड करने हैं, ठीक है, ये वाले सारे कॉलम हैं। और यहां पे आपको मैं तरीका बता रहा हूं फॉर लूप का, जिसके थ्रू आप मल्टीपल कॉलम्स को एट अ टाइम इनकोड भी कर सकते हैं और उनको इनवर्स ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं, जो पिछले लेक्चर में हमने देखा। ये तरीका बहुत जरूरी है। यहां पे मैंने इनकोड किया उसको, इनकोड करने के बाद मैंने यहां पे लेबल इनकोडर की एक एम्प्टी डिक्शनरी बनाई, क्योंकि जब हम लेबल इनकोडर को यूज करते हैं हर कॉलम का सेपरेट इनकोडर होना चाहिए। यही वजह है कि मैंने यहां पे लिखा कि for columns in this columns to encode, यानी कि सेक्स के लिए अलहदा, एम्बार्क के अलहदा, हु के अलहदा, क्लास का अलहदा, एम्बार्क टाउन का अलहदा एंड अलाइव का अलहदा। ये, ये जितने भी कॉलम है 3 और 3 6, इन सभी का सेपरेट काम करो। क्या करो, एक इनका सेपरेट लेबल इनकोडर बनाओ, ठीक है, फॉर ईच कॉलम।
फिर हर किसी के कॉलम को इस तरीके से फिट ट्रांसफॉर्म करो, यानी कि डेटा को इनकोड करो फॉर ईच कॉलम, राइट। फिर आप क्या करो, store the encoder in dictionary, और आप हर एक का इनकोडर जो है वो एक डिक्शनरी के अंदर स्टोर करते जाओ, राइट। उसका फायदा ये होगा कि जब हम एट द एंड इसको इनवर्स ट्रांसफॉर्म करेंगे तो हर एक कॉलम का इनकोडर सेपरेट होगा और हर इनकोडर के पास एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होगी। फॉर एग्जांपल सेक्स का मेल एंड फीमेल होता है, उसका 0 1 है, तो 0 किसका है और 1 किसका है, ये सारी इंफॉर्मेशन स्टोर हो जाएगी। तो ये फॉर लूप लगा के मैंने सारा का सारा इनकोडिंग कर ली। इनकोडिंग के बाद यहाँ पे अगर आप चेक करें, मैं इसको रन करता हूँ, ऊपर वाला सारे का सारा कॉलम रन करता हूँ, यहाँ से भी रन करता हूँ, यहाँ पे चेक करें डेटा आपका सारे का सारा इनकोड हो गया। आपको बुलियन कॉलम को इनकोड करने की जरूरत नहीं है, सो आई डिडंट do that. बाकी डेटा मैंने यहाँ पे इनकोड जो है वो कर दिया। अब हम क्या करते हैं, we have to first impute the missing values in each column before we can predict anything. तो मैंने क्या किया, दो डेटा सेट बनाए, एक विद missing values, एक विदाउट missing values, दो डेटा सेट बना दिए। बात याद रखें कि हमारे पास missing values हैं और जो 177 एज की रोज है ना, जहां जहां पे एज की missing values थी उन सभी को मैंने एक सेपरेट डेटा सेट में ट्रांसफर कर दिया और जहां जहां पे एज की missing values नहीं थी उनको मैं सेपरेट कर दिया। तो मेरे पास दो डेटा सेट बने, एक विद missing values, एक विदाउट missing values. यानी कि एक ऐसा डेटा सेट है जहां पे कोई भी मिसिंग वैल्यू नहीं है और एक ऐसा डेटा सेट है जहां पे सिर्फ एज की missing values हैं। तो मैंने जब इसे रन किया तो मेरे पास क्या हुआ जनाब, दो डेटा सेट मेरे पास फाइनली आ चुके हैं। ठीक है, अब जो दो डेटा सेट आए हैं, जस्ट अ मिनट, जो मेरे पास दो डेटा सेट आए हैं, मैंने इनकी शेप को यहां पे प्रिंट किया और आप देख सकते हैं ओरिजिनली शेप थी 891, मैंने जब प्रिंट किया तो मेरे पास data set with missing values जो है वो एक सौ सतहत्तर, सॉरी विदाउट, ये है without missing values, sorry without missing values, with missing values removed, सही है, सही लिखा हुआ है। जिसमें missing values नहीं है वो है 714, जिसमें missing values हैं वो 177 रोज हैं, कॉलम दोनों के सेम है। ये दोनों डेटा सेट आ गए। अब हमने करना क्या है, गौर से सुनिएगा बात को। ये वाली जो 714 की रोज है ना, इस पे हमने Machine Learning का मॉडल ट्रेन करना है और बताना है एज की जो हमारे पास वैल्यू है उसकी बेस पे, यानी कि हमने एज को यहाँ पे वाई रखना है और बाकी सारे कॉलम को एक्स रखना है। ठीक है, 714 वाले पे जब हमारे पास मॉडल पैटर्न लर्न कर जाएगा 714 रोज की, फिर हमने 177 को प्रेडिक्ट करना है। कैसे, अभी आपको दिखाता हूं। यहां पे ये है जी मेरे पास डेटा विद मिसिंग, यहां पे मिसिंग वैल्यू है, यानी कि एज जो है इसमें खाली है सारे का सारा, बाकी हमारे पास सारे का सारा डेटा भरा है, सिर्फ एज का कॉलम खाली है।
यहाँ पे चेक करें, हमारे पास कोई भी मिसिंग वैल्यू नहीं है, सारे के सारे कॉलम भरे हैं। तो हम विदाउट मिसिंग वैल्यू पे डेटा को ट्रेन करेंगे और यहाँ पे एज की खाली डब्बों को हम फिल करेंगे using machine learning model called random forest. ठीक है, अब उसका तरीकाकार क्या है, मैंने अपने कॉलम यहाँ पे प्रिंट कर लिए। प्रिंट करने के बाद मैंने एक्स के अंदर एज का कॉलम निकाल दिया और मैं सिर्फ विदाउट मिसिंग वैल्यू का डेटा ले रहा हूं, यानी कि वो डेटा जो 714 रोज रखता है। वाई मैंने रख दिया एज को, समझ आई बात की, एज को निकाल के वाई मैंने एज को रख दिया। मेरे पास इन इनपुट वेरिएबल्स हैं एक्स, यानी कि सारे के सारे विदाउट एज, वाई सिर्फ एज है। जब मैंने ये काम किया, अभी मैं कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहा, सिर्फ missing values कंप्यूट कर रहा हूं। मैंने यहाँ पे मॉडल को ट्रेन किया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर यूज किया, एन एस्टिमेटर 100 यूज किए, 42 मैंने रैंडम स्टेट यूज कर ली, रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिथम को ट्रेन किया एक्स वाई, एक्स पे वाई पे, और इसकी प्रेडिक्शन चेक की। तो अगर आप गौर करें, मेरे पास जो एक्यूरेसी आ रही है या मेरे पास मीन एब्सोल्यूट एरर है, ये है 8.11, मीन एब्सोल्यूट परसेंटेज एरर है 0.37 यानी कि 37, और यहाँ पे मेरे पास 0.36 है मेरे पास आर स्क्वायर स्कोर, और अगर मैं देखूं आर एम एस सी तो मेरे पास 10 है, विच इज वेरी लो। इसका मतलब है मेरे पास आर स्क्वायर तो कम आना ही है क्योंकि कॉलम बहुत ज्यादा है, लेकिन बाकी एरर्स बहुत कम है। दैट मीन्स मेरा एल्गोरिथम अच्छे से ट्रेन हो गया। मैं इसको 80-20 के रेशो पे अगर दोबारा से रन करता हूं तो अगर आप गौर करें, मैं यहां से दोबारा से सारा कुछ रन करता हूं तो मेरे पास यहाँ पे अगर आप डेटा पे गौर करें तो आर स्क्वायर स्कोर और बाकी चीजें जो है मेरे पास बियरेबल हैं, यानी कि मेरे एल्गोरिथम में कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है। अब मेरा मॉडल ट्रेन हो गया जिसका नाम है आर एफ मॉडल। हमने क्या करना है, अब हमने डेटा विद missing values को चेक किया जिसमें 177 missing values है सिर्फ एज की, बाकी फिल है। हमने क्या करना है, बाकी सारी वैल्यूज देनी है डेटा मॉडल को और उसने एज की 177 वैल्यूज को प्रेडिक्ट कर देना है क्योंकि उसने पिछले एल्गोरिथम से सीख लिया हुआ है। ठीक है, अब जब हमारे पास ये सारा काम हो जाएगा तब क्या होगा, 177 वैल्यूज प्रेडिक्ट होंगी। यहां पे वही कर रहे हैं हम, y प्रेडिक्ट कर रहे हैं और R F dot model dot predict, मैं क्या कर रहा हूं, डी एफ में missing values में से एज का कॉलम निकाल के बाकी सभी पे लगा रहा हूं। तो मैंने डायरेक्टली यहां पे एज का कॉलम निकाला और एक्सिस 1 की बेस पे निकाल के बाकी को प्रेडिक्ट कर लिया, तो मेरे पास जो एज की वैल्यूज हैं वो वाई प्रेडिक्ट के अंदर स्टोर हो गई। यानी कि मैं आपको भी दिखाता हूं, मैं यहां पे अगर वाई अंडरस्कोर प्रेडिक्ट लिखूं, so it it's working like this. तो मेरे पास क्या हुआ, 177 वैल्यूज आ गई एज की based on random forest algorithm, ये रही सारी की सारी। तो वाई प्रेडिक्ट के अंदर तो मेरे पास वैल्यू आ गई है। अब मैंने अगला काम क्या करना है मैं आपको दिखाता हूं।
अब मैंने करना है, जो मेरे पास एक ऐसा डेटा है जो missing values वाला है, उसमें एज को मैंने रिप्लेस कर दिया, यानी कि एज के खाली डब्बे जो थे मैंने वो वाई प्रेडिक्ट से रिप्लेस कर दिए, यानी कि ये वाली जो 177 वैल्यूज थी इनको मैंने वाई प्रेडिक्ट से रिप्लेस कर दिया। जैसे मैंने रिप्लेस किया, अब मेरे पास डेटा के अंदर कोई भी missing values नहीं होंगी, ठीक है। और अगर आप चेक करें तो यहाँ पे कोई भी मिसिंग वैल्यू नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक और काम करता हूँ, मैं यहाँ पे रिमूव वार्निंग कर देता हूँ, रिमूव वार्निंग्स, क्योंकि अक्सर औकात जब कोई भी चीज़ आपके पास चल रही होती है तो वो वार्निंग दे सकती है। जैसे मेरे पास आई थी तो मैंने यहाँ से रिमूव वार्निंग कर दिया। अब हम क्या करते हैं, हमारे पास डेटा इंप्यूट हो चुका है, डीएफ विद मिसिंग हमारे पास कंप्लीट हो गया है और डीएफ विदाउट मिसिंग वो पहले ही कंप्लीट था। अब हमने DF with missing and DF without missing को कॉन्कैटिनेट करना है, तो उसको मैंने डीएफ अंडरस्कोर कंप्लीट कह दिया। अब हमने डीएफ विद मिसिंग वाले को और डीएफ विदाउट मिसिंग दोनों को कंकैटिनेट किया एक्सिस जीरो पे, यानी कि रोज वाइज रो वाइज हमने उसको कंकैटिनेट कर दिया। फिर मैंने जब इसकी शेप प्रिंट की और हेड प्रिंट किया तो मेरे पास रिजल्ट ये वाले आए कि हमारे पास आठ सौ इक्यानवे रोज हैं, जो हमारा ओरिजिनल डेटा था, चौदह कॉलम्स हैं। और मैंने जब देखा अपने डेटा को हेड करके तो आप यहाँ पे देखें कि हमारे पास यहाँ पे इनकोडेड वैल्यूज हैं, सेक्स की इनकोडेड वैल्यू है, एम्बार्क्ड की है, क्लास की है, हु की है, अडल्ट मेल की है, and there are other encoded values. तो जाहिर बात है आपको याद होगा कि हमने फॉर लूप लगा के स्टार्ट में डेटा को इनकोड किया था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इनकोडिंग इसके साथ साथ करते जाएंगे, राइट। हमने इनकोडिंग कर ली है, अब इनवर्स कोडिंग, इनवर्स ट्रांसफॉर्म करते हैं। तो सिर्फ ये फॉर लूप आपने लगाना है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लगाया for column in columns to encode, जो हमने स्टार्ट में बनाया था, L E is equal to label encoder dot in in column, और हमने यहाँ पे एल ई फिट ट्रांसफॉर्म के बजाय इनवर्स ट्रांसफॉर्म यूज कर लिया। हमारा पास डेटा है ये वाला और हमने लेबल लिए हैं ओरिजिनल डी एफ कॉलम से, ठीक है। तो हमने यहां से लेबल लेके इस पे लगा दिए। सो ये चीज मैं बता रहा था कि इनकोडेड डेटा ये है और ये भी इनकोडेड है, लेकिन यहाँ पे इसके कॉलम्स के इनकोडेड डेटा यहाँ पे मौजूद है। तो अगर मैं दोबारा से इसको हेड करूं, you can see कि हमारे पास जो डेटा है वो सेक्स मेल एंड फीमेल आ गया और बाकी हमारे पास डेटा कंप्लीट हो चुका है। ये है जी वैल्यू आपके रिवर्स इनकोडिंग की। एट द एंड आप शेप देख लें, आपके पास आठ सौ इक्यानवे चौदह है और हमारे पास अगर नल वैल्यूज देखें सिर्फ एम्बार्क्ड की रह गई हैं। सो एम्बार्क्ड को आप अपने तरीके से मॉड के साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं और अदर चीज़ों को भी यूज कर सकते हैं। This is how you can utilize the power of machine learning for imputing missing values. Missing values को इंप्यूट करना क्यों ज़रूरी है?
It saves time, it saves resources, और ज़ाहिर बात है आपका डेटा कंप्लीट हो जाता है और आप किसी भी एक डेटा को इम्प्यूट करने के बाद एक मॉडल में एक्यूरेसी इंक्रीज कर सकते हैं और डेटा जितना ज़्यादा होता है उतना अच्छा होता है। missing values जितनी अच्छे से इम्प्यूट हुई हों उतना अच्छा आपका रिजल्ट आता है, बायसनेस कम होती है। There are many other things which you can improve in your machine learning model. ये लेक्चर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप कभी भी Machine Learning के ऊपर काम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने सिर्फ रैंडम फॉरेस्ट आपको सिखाया है, आप कोई भी मॉडल यूज़ कर लें, it will work in the same way. Scikit learn में कोई भी मॉडल लिखें आप स्टार्ट में, जहाँ पे मैंने आर एफ मॉडल लिखा है, आप वहीं पे चेंज करके किसी भी एक मॉडल को यूज़ कर सकते हैं and then you can impute your missing values. ठीक है, अब नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा और कौन से मेथड्स हैं missing values को इम्प्यूट करने के।